बहुत सालों बाद, सदियों बाद, बहुत अरसों बाद ऐसा मौजज़ा हमें देखने को मिला है, क्योंकि इंतहाई अजीबो गरीब सा मौजज़ा हुआ है, हम सोच भी नहीं सकते। वो औरत लेटी हुई थी जैसे मुर्दा लेटता है, और उस औरत ने तीन माह के बाद बच्चे को जन्म दिया है। ऐसा महसूस होता था कि वो सांस लेने की जबरदस्ती कोशिश कर रही है, और उसके पास भी कोई नहीं जाता था, बस उसका खाविंद जाता था कभी कभार उसको देख के, दूर से देख के और आंसू बहा के वापस आ जाता था। अस्सलाम वालेकुम, this is Faisal Khan Suri. इस वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा तवज्जो के साथ। एक मौजज़ा हुआ है इस दुनिया में, बहुत सालों बाद, सदियों बाद, बहुत अरसों बाद ऐसा मौजज़ा हमें देखने को मिला है। जब आप सुनेंगे ये सब कुछ तो आप भी हैरान रह जाएंगे। इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी सुनिएगा, लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि इंतहाई अजीबो गरीब सा मौजज़ा हुआ है, हम सोच भी नहीं सकते। हमारे जहन में ऐसी बात कभी आ भी नहीं सकती कि एक मुर्दा औरत बच्चे को जन्म दे सकती है। जी हां, ऐसा ही हुआ है इस दुनिया में। इस दुनिया में, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, जिस दुनिया में हम सांस ले रहे हैं, उसी दुनिया में ये मौजज़ा हुआ है। ये मौजज़ा कुछ ही दिन पहले हुआ है। एक ऐसी औरत जो पिछले चार माह से मुर्दा पड़ी हुई थी हॉस्पिटल में, यानी कि बेहोश पड़ी हुई थी, ना ही वो सांस लेती थी, ना ही वो खाना खाती थी, ना ही वो किसी से बात करती थी, ना ही वो हरकत करती थी, ना ही वो आंखों को झपकती थी। बिल्कुल ऐसा ही वो औरत लेटी हुई थी जैसे मुर्दा लेटता है, और उस औरत ने तीन माह के बाद बच्चे को जन्म दिया है। और डॉक्टर्स का कहना है कि जो नौमौलूद बच्चा पैदा हुआ है वो सेहतमंद है, वो बिल्कुल तंदुरुस्त है और बिल्कुल वैसा ही है जैसा इंसान होता है, जैसा मैं हूं, जैसे आप हैं, वैसा ही बच्चा पैदा हुआ है। और हैरानगी की बात यह है कि उस औरत के नज़दीक ना ही कोई आया कभी, और ना ही वो औरत किसी के नज़दीक गई, ना ही वो घर गई, और ना ही उस औरत ने खाया कुछ। यहाँ तक कि वो पानी भी पीती नहीं थी, यहाँ तक कि वो सिर्फ और सिर्फ बेड पे इस तरह से आंखें बंद करके लेटती थी। ऐसा लगता था कि बस वो दफनाने वाली रह गई है और बस उसका वो आखिरी रसूमात जो होती हैं बस वो अदा नहीं की गई और बाकी सब कुछ हो चुका है। मज़े की बात यह है कि तकरीबन तीन माह पहले उसका एक्सीडेंट हुआ था, और एक्सीडेंट होने के बाद वो ऐसे थे जैसे कोमा में इंसान चला जाता है, हरकत नहीं कर सकता। वो तो कोमा में इंसान बंदा खा तो लेता है, उसको ड्रिप लगा के उसको खिलाया जाता है, पिलाया जाता है, उसको कुछ फूड्स वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं, लेकिन इसकी हालत ऐसी थी कि वो ना कुछ पीती थी ना खाती थी, कुछ भी नहीं। समझ लें आपके कब्र में पड़ा हुआ एक मुर्दा था।
मुर्दा जो होता है वो कब्र में होता है और ये वाला जो मुर्दा थी खातून वो बेड पे लेटी हुई थी। बस हम वो जो डॉक्टर्स थे वो इंतज़ार कर रहे थे कि कभी ना कभी तो वो सांस लेगी, लेकिन हाँ कभी कभार वो झटके लेती थी। ऐसा महसूस होता था कि वो सांस लेने की ज़बरदस्ती कोशिश कर रही है। इसके बारे में बहुत अहम चीज़ें आपको बताता हूं मैं, बहुत मज़े की चीज़ें हैं और सुन के आपको हैरानगी होगी कि 31 मार्च को अपने शौहर के साथ वो मोटरसाइकिल पे हादसे में ज़ख्मी हुई थी और उसकी जो चोट आई थी वो उसके दिमाग में आई थी, जिसकी वजह से वो बिल्कुल हरकत नहीं कर पा रही थी। वो बिल्कुल इस तरह से थी जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि वो मुर्दा हालत में थी और उसके पास भी कोई नहीं जाता था, बस उसका खाविंद जाता था कभी कभार उसको देख के, दूर से देख के और आंसू बहा के वापस आ जाता था। बच्चे भी उसके जाते थे पास उसके, लेकिन बात नहीं कर पाते थे, ना ही वो बात सुन पाती थी, ना ही वो अशारतन बता सकती थी कि मैं ज़िंदा हूँ या मर चुकी हूँ, किसी भी तरह से वो हरकत नहीं कर पा रही थी। और इंतहाई मौजज़ाना बात यह है कि जो बच्चा पैदा हुआ है उस बच्चे के पैदा होने के बाद भी वो औरत जिंदा नहीं हुई, वो औरत होश में नहीं आई और उस औरत ने ना ही कोई हरकत की है, जो कुछ किया है डॉक्टर्स ने किया है और उस औरत को महसूस भी नहीं हुआ। और इंतहाई ये मौजज़ाना बात है, ये पहली बार ऐसा हम सुन रहे हैं और ऐसा आपने कभी नहीं सुना होगा। ये वाकया पेश आया है नई दिल्ली भारत में। पूरी दुनिया में कभी ऐसा वाकया पेश नहीं आया, ये वाकया भारत में पेश आया है और इंतहाई मौजज़ाना वाकया है। ये अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह कुछ भी कर सकता है और खुदा के हाथ में है सब कुछ, वो किसी को कभी भी कुछ भी किसी भी तरह से पैदा कर सकता है। और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बकिया जो वीडियोस हैं उनको भी शेयर किया करें, लाइक किया करें, देखा करें, पैगामात पहुंचाया करें लोगों तक, जो पॉजिटिव चीज़ें होती हैं उनको फैलाने की कोशिश करें। अल्लाह निगहबान।